मैं हूं मसूद इलाई और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल इपिएफ एक्जार्टिक प्लांट फार्मिंग आज हम स्टार फ्रूट के बारे में बात करेंगे जिसको कार्बोला कहते हैं यह ट्रॉपिकल फ्रूट है यह ट्रॉपिकल एरिये का यह इंडिया मलेशिया इंडोनेशिया फिल्पाइन में पाया जता है इसको स्टार फ्रूट इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी शकल अगर कटाई करें तो स्टार की महाने दिखाई देती है जैसे कि मै बेलके सब्सरांग का होता है जब पक जाता है तो इसकी रंगत पीली हो जाती है यह फ्रेश क्रंची और जूसी होता है इसका जायका मीठा और हलका सा खटा होता है जैसे हमिली के पत्य हो तो यह बहुत लोग को एलरी थ्रोट है इसमें काफ़ी सारे विटामिन्स पाया जाते हैं यह विटामिन्स से बरबूर है और एंटी आक्सिडेंट है इसके अजिजा में फाइबर, प्रोटीन, विटामिन सी और बीफाइब, कैल्शियम, सोडियम, कापर, प्रोटाशियम, मैगनीशियम बगरा पाया जाते हैं इसकी एक खास ऐहम बात यह है, कि गुर्दे के मरीजों के यह बहुत नुकसान दे, यह जिनके गुर्दे में इनिफैक्शन हो या पत्री हो तो इसको इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, खुसुसी तोर पे प्रेस करें पाके गुर्दे को मजीद नुकसान ना पहुंचे, तो इसकी इलावा मैं आपको मजीद इसकी फार्मिंग के बार में बताता हूं, इसको बीज की मदद से उगाया जा सकता है, इसका बीज जो है, वो हम लोग के बीज की मानल होता है, तो जब कटिंग करें यह फ्रूट की, तो आपको बीज भी दिखा देंगे, बाकि अगर ग्राफ्ट कर लिया जाए, तो ग्राफ्टे की मदद से जल्दी फल देता है, वैसे तकरीबन साथ साल फल के बार फल देता है, तो इसको पौदे को तो सर्दी में नुकसान नहीं पहुंचता, लेकिन यह सर्दी के मौसम में जब फल लग जाता है, तो उस वकट इसके पत् प्याब और सिंद्ध के तमाम इलागों में काश़ किया जा सकता है, यह अच्छा सख्ट जान पधाया है, लेकिन खुस्मी तो फल के दिनों में, इसके ऊपर क्वर कर लिया جाए, या शापन लगा दिया जाए, या उसके ऊपर कुछ और बंद्बस्त कर लिया जाए, तो फ